हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों free fire का बहुत पहले एक अपडेट आया था जिसमें एक नया फंक्शन आया हुआ था replay option करके। अभी उसका नाम तो चेंज हो गया है, यहाँ पर recordings करके दिखाई देता है, लेकिन अभी इसको on karne में कुछ लोगों में कुछ कुछ problem आता है, जैसे कि किसी किसी mobile में ऑन ही नहीं होता है और कभी कभी ऑन हो भी जाता है तो आपका कोई भी रिकॉर्डिंग नहीं होगा। ठीक है, आप गेम खेल करके आओगे और यहाँ पर देखोगे कुछ भी रिकॉर्डिंग नहीं हुआ रहेगा। इसके लिए मैं दो तीन वीडियो तो पहले ही बना चुका हूँ, लेकिन उससे भी कुछ लोगों का problem solve नहीं हुआ। उसका रीजन अभी मुझे पता चल चुका है। Free fire का ऑफिशियल इसके लिए पोस्ट आ चुका है, तो उसको भी आप सभी को दिखाने वाला हूं और आपको पता भी चल जाएगा कि आपके mobile में ऑन क्यों नहीं हो रहा है। और Free Fire की तरफ से जो जो टिप्स बताया है replay option से रिलेटेड, उसको भी आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूँ। और गाइज, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज यार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपके में replay option को कोई भी problem होगा, जैसे कि रिकॉर्ड नहीं हो रहा होगा या फिर ऑन ही नहीं हो रहा होगा, ऐसा कुछ भी problem होगा, तो उसके लिए सबसे पहले Free Fire की तरफ से जो पोस्ट आया था उसको मैं आपको दिखाता हूँ। तो देख लीजिए ये वाला था, आप इसको पॉज करके पढ़ भी सकते हैं कि इसमें क्या क्या लिखा है। मैं इसको स्क्रीनशॉट लेकर के रख लिया था, लेकिन इसमें जो मेन मेन बात है वो सभी आप सभी के साथ मैं शेयर करता हूँ। इसमें देखिए नीचे में लिखा हुआ है minimum requirement for enabling replay. इसमें मिनिमम लिखा हुआ है 64 बिट होना चाहिए, आपका mobile भी 64 बिट होना चाहिए और साथ ही साथ आपका जो एप्लीकेशन है Free Fire या फिर Free Fire Max, वो भी 32 बिट नहीं होना चाहिए, वो भी 64 बिट होना चाहिए, तभी जाकर के replay option on होगा। वैसे मैं अपने में 32 बिट वाला एपीके भी डाउनलोड करके देखा, लेकिन उसमें भी ऑन हो जा रहा था, तो शायद ये replay option 34 bit processor mobile का बोला जा रहा है। तो आपका mobile लेटेस्ट होना चाहिए कम से कम, और मिनिमम रैम भी बताया गया है वन जीबी का मिनिमम रैम। अब वो तो आजकल के हर एक mobile में रहेगा, ऐसा कोई भी mobile शायद ही होगा जो एक जीबी से कम का रैम होगा उसमें। तो सिंपल सी बात है, आपको ध्यान रखने की जरूरत है कि आपके mobile में प्रोसेसर जो है वो 64 बिट का होना चाहिए। उसको आप कैसे पता कर सकते हैं, उसके लिए आप गूगल कर सकते हैं। आपके अपने mobile का प्रोसेसर पता कीजिए सबसे पहले कौन से मॉडल का प्रोसेसर लगा हुआ है, और उसके बाद आपको उसके बारे में पूरा डिटेल पता चल जाएगा गूगल से, तो उससे आपको पता चल सकता है। ठीक है, अगर आपका प्रोसेसर 64 बिट का है और एक जीबी से ऊपर रैम है, उसके बाद भी आपके में ऐसा कुछ भी problem आ रहा होगा, तो आप एक बार ट्राई कीजिएगा कि अपने Free Fire या फिर Free Fire Max को अनइंस्टॉल कर लीजिए अपने mobile से पूरा पूरा, और उसके बाद प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए। क्योंकि अगर आपके mobile में 64 बिट प्रोसेसर लगा है, उसके बाद अगर आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे तो उसमें 32 बिट वाला एपीके डाउनलोड ही नहीं होगा, उसमें सीधा 64 बिट वाला डाउनलोड होगा और आपका पूरा problem solve हो जाएगा। और अगर आप नॉर्मल Free Fire को खेलते हैं अपने mobile में, तो मैं हर बार Free Fire का ओबी अपडेट आने के बाद Free Fire के दोनों वर्जन 64 बिट और 32 बिट दोनों का एपीके फाइल आपको शेयर करता हूँ, तो उसमें से आप जा सकते हैं, उसमें से आप वीडियो देख सकते हैं मेरे चैनल में, और उसमें जो लिंक दिया रहता हूँ 64 बिट वाला, उसमें से आप Free Fire को डाउनलोड कीजिए और उसके बाद आप इनेबल करने का कोशिश कीजिए रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन, आपके में 100% ये ऑन हो जाएगा। अब आपके में कोई भी problem नहीं आएगा। और अभी भी आपके में problem आ रहा है या फिर आप अपने Free Fire को रीइंस्टॉल नहीं करना चाहते हैं, तो उसके लिए एक दो टिप्स मैं आप सभी के साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले आपको अपने Free Fire को लॉन्ग टेप करना है। लॉन्ग टेप कर लेने के बाद दोस्तों आपको ऐप इन्फो के अंदर जाना है। अब उसके बाद आपको इसको क्लियर ऑल डाटा करने की जरूरत है। क्लियर ऑल डाटा करने से क्या होगा, आपके में जितना भी problem रहेगा एपीके में वो सब सॉल्व हो जाता है। साथ ही साथ आपका कस्टम एचयूडी भी चला जाता है, ठीक है। तो उसको आपको अपलोड करके रखना है ताकि बाद में उसको आप फिर से डाउनलोड कर सकें। अब क्लियर ऑल डाटा करना है और यहाँ पर फोर्स स्टॉप नहीं रहेगा तो इसको भी आपको कर लेना है। और एक सेटिंग और रहता है, यहाँ पर ऐप परमिशन का ऑप्शन है, इसको आपको क्लिक करना है। अब इसके अंदर आप आएंगे तो यहाँ पर remove permission and free up space ये वाला ऑप्शन इनेबल रहता है हमेशा हर एक mobile में, ठीक है, जब भी आप नया एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो इसको आपको ऑफ कर लेना है। इससे भी हो सकता है आपके में कुछ ना कुछ problem आ रहा होगा। और इसको ऑफ करने का एक और फायदा है, आप बहुत दिनों से Free Fire को नहीं खेलते रहेंगे फिर भी उसका जितना भी परमिशन दिए रहते हैं, जैसे कि लोकेशन का परमिशन हो गया या फिर स्टोरेज का परमिशन हो गया, वो सब रिमूव नहीं होगा, तो उसको आपको जरूर से कर लेना है। और इसके अलावा मुझे जितना भी टिप्स बताना था वो मैं पहले वाला जो replay option वाला वीडियो बनाया था उसमें बता चुका हूँ, तो उसको आप देख सकते हैं, उससे भी आपका problem solve हो सकता है। और गाइज अगर आज का यह वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए यार अब मिलते हैं हमारे किसी और वीडियो में, अभी के लिए सभी को बाय बाय।